S B I elite credit card report post और वेरियस अदर कैटेगरीज में बेनिफिट के साथ एक ऑलराउंडर प्रीमियर credit card है। जो लोग बहुत सारे credit card एक साथ रखना पसंद नहीं करते पर चाहते हैं कि अच्छा खासा और लगभग सभी तरीके के बेनिफिट्स लेना, तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है, जिसकी एनुअल फीस है चार हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये, जो ऑफकोर्स बहुत ज़्यादा है, पर ये credit card अपने यूज़र्स को उसी लेवल की कई बेनिफिट्स भी देता है। ये कार्ड क्लब विस्तारा और प्रायोरिटी पास प्रोग्राम के लिए कॉम्प्लीमेंट्री मेंबरशिप भी आपको प्रोवाइड कराता है। ढाई परसेंट के रिवॉर्ड रेट के साथ S B I elite credit card एक ज़्यादा रिवॉर्ड देने वाला और अट्रैक्टिव credit card है, खासकर अगर आप credit card से ज़्यादा खर्च करते हैं। credit card की डिटेल, कैरेक्टरिस्टिक्स और बेनिफिट्स आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। इस कार्ड पर सबसे पहले बात करते हैं इसके welcome ई गिफ्ट वाउचर की। S B I elite credit card की फीस चार हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये है, लेकिन ये पाँच हज़ार रुपये के welcome ई गिफ्ट वाउचर के फॉर्म में पूरा अमाउंट आपको रिटर्न कर देता है। आप डिफरेंट ब्रांड्स में से अपनी पसंद के ब्रांड को चूज़ कर सकते हैं, जिसमें हर्ष पपीज़, बाटा, यात्रा डॉट कॉम, शॉपर स्टॉप और पेंटालून्स, बिरला फैशन जैसे ब्रांड्स इंक्लूडेड हैं। आपको एनुअल फीस पेमेंट के पंद्रह दिनों के अंदर इन ई वाउचर ऑप्शंस में से एक का एस एम एस मिलेगा। रिक्वेस्ट के पाँच दिनों के अंदर ई वाउचर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या आपकी ईमेल I D पर भेज दिया जाता है। S B I elite credit card अच्छे खासे रिवॉर्ड प्रोवाइड जो है करने वाला एक credit card है, खासकर अगर आप credit card से ही अपने ज़्यादातर खर्चे मेंटेन करते हैं तो। S B I elite credit card का रिवॉर्ड स्ट्रक्चर आपको समझा देते हैं। फूड, डिपार्टमेंटल स्टोर्स और ग्रोसरीज एक्सपेंस पर अगर आप S B I elite credit card का यूज़ करते हैं तो आपको मिलते हैं पाँच गुना रिवॉर्ड पॉइंट। फ्यूल पर खर्च को छोड़कर दूसरे सभी खर्चों पर सौ रुपये अगर आप स्पेंड करते हैं तो दो रिवॉर्ड पॉइंट आपको मिलेंगे। वहीं इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन पर खर्च किए गए हर सौ रुपये पर दो रिवॉर्ड पॉइंट आपको मिल जाते हैं। अब इन रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू क्या है? चार रिवॉर्ड पॉइंट अगर आप मिलाएंगे ना तब जाकर आपका एक रुपये बनेगा, यानी चार रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू एक रुपये के बराबर है। अब इस कार्ड पर मिलने वाले माइलस्टोन रिवॉर्ड्स को भी समझ लेते हैं। एक साल में तीन लाख या चार लाख रुपए अगर आप स्पेंड करेंगे तो दस हजार रुपए का बोनस रिवॉर्ड पॉइंट आपको मिलेगा। वहीं एक साल में पाँच लाख अगर आप खर्च कर रहे हैं तो पंद्रह हजार बोनस रिवॉर्ड पॉइंट्स के रूप में आपको मिलते हैं। आठ लाख रुपए एनुअल स्पेंड पर एक्स्ट्रा पंद्रह हज़ार bonus reward point card holder को सीधे सीधे मिल जाते हैं। कैशबैक में रिडीम होने पर, अगर आप कैशबैक में रिडीम कर रहे हैं अपने रिवॉर्ड पॉइंट को, तो पचास हज़ार बोनस रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू जो है वो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये की होगी। ये कार्ड आपके एंटरटेनमेंट का भी ख्याल रखता है। तो अब जान लेते हैं कि मूवीज़ पर आपको इसमें क्या बेनिफिट मिलने वाला है। अगर आपको लगता है कि S B I elite credit card की एनुअल फीस बहुत ज़्यादा है ना, तो आपको पता होना चाहिए कि पूरी फीस अमाउंट अकेले इस बेनिफिट के बदले एडजस्ट हो सकती है। कार्ड में हर साल छः हज़ार रुपये तक की मूवी टिकट प्रोवाइड की जाती है, छः हज़ार। अब इस ऑफर के अंदर पर मंथ दो टिकट बुक कर सकते हैं और पर टिकट पर ढाई सौ रुपये का मैक्सिमम डिस्काउंट भी आप ले सकते हैं, लेकिन आपको ट्रांजैक्शन पर एप्लीकेबल सर्विस फी का पेमेंट करना होगा। इस कार्ड पर आपको स्पेशल ट्रैवल बेनिफिट क्या मिलता है? आपका जो S B I elite credit card है उसके साथ आपको एक complimentary club Vistara silver membership मिलती है, जिसमें आपको मिलते हैं ढेर सारे बेनिफिट, जैसे एक कॉम्प्लीमेंट्री अपग्रेड विस्तारा का वाउचर, विस्तारा की फ्लाइट पर खर्च किए गए सौ रुपये पर नौ क्लब विस्तारा पॉइंट्स। ध्यान से समझें कि ये मेंबरशिप सिर्फ प्राइमरी कार्ड होल्डर के लिए है। एक बार जब आप अपना नया S B I elite credit card ले लेते हैं तो आपको इंटरनेट बैंकिंग के लिए रजिस्ट्रेशन जो है वो करना पड़ता है और फिर अपने क्लब विस्तारा मेंबरशिप को इक्वीट करना होता है। अगर आप लगातार ट्रैवल करते हैं तो S B I elite credit card आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि ये कई ट्रैवल बेनिफिट भी प्रोवाइड करता है। ट्राइडेंट रेट टियर मेंबरशिप एक और बेनिफिट जो है वो उसमें आपको मिल जाता है, जो आप इस कार्ड पर ले सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि भला इस मेंबरशिप से फ़ायदा क्या मिलेगा, तो समझिए कि इसके रजिस्ट्रेशन पर एक हज़ार welcome point आपको मिलते हैं। वेबसाइट के थ्रू होटल की बुकिंग पर टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट आपको मिल जाता है। पार्टनर होटल के रूम में बुकिंग के लिए खर्चे पर सौ रुपये पर दस रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं और पहले स्टे पर एक हज़ार पाँच सौ पॉइंट आपको मिल जाते हैं। ये कार्ड आपको लेना चाहिए या नहीं, तो इस सवाल का जवाब हमारी तरफ से ये होगा कि क्योंकि S B I elite credit card उन लोगों के लिए यूज़फुल है जो भारी भरकम खर्च करने वाले लोग हैं और एक ऑलराउंडर credit card लेना चाहते हैं। भले ही ये ज़्यादा फीस पर अवेलेबल हो, पर कार्ड यूज़र्स को कई ट्रैवल बेनिफिट भी प्रोवाइड कर रहा है, इसीलिए डेफिनेटली एक अच्छा credit card साबित हो सकता है और है भी। होटल रिवॉर्ड के मामले में ये credit card यूज़र्स को ट्राइडेंट होटल में बुकिंग पर ढाई सौ रुपये के रिवॉर्ड रेट पर टेन परसेंट का डिस्काउंट देता है। इसके अलावा विस्तारा एयरलाइन टिकट खरीदने वाले कार्ड होल्डर अपनी बुकिंग पर ढाई परसेंट रिवॉर्ड रेट अर्न करेंगे। ये होटल और फ्लाइट बुकिंग रेट यूजर्स को उनकी सभी ट्रैवल पर अच्छे प्राइसेस अर्न करने में मदद करता है। इसके अलावा प्रायोरिटी पास के लिए मेंबरशिप केवल दो साल के लिए ही वैलिड है, जिसके बाद आपको मेंबरशिप को कंटिन्यू रखने के लिए निन्यानवे डॉलर का पेमेंट करना होगा ताकि आप उस एक साल में छः कॉम्प्लीमेंट्री लाउंज विजिट का बेनिफिट दोबारा से ले सकें। हालांकि पहले साल के चार्जेस को welcome gift e voucher के फॉर्म में एडजस्ट कर दिया जाता है, लेकिन ब्रांड ऑप्शन बहुत लिमिटेड है। इसके अलावा एनुअल फी तब वेव ऑफ होती है जब आप एक साल में दस लाख रुपए खर्च कर देते हैं कार्ड से। S B I elite credit card ज़्यादा खर्च और ज़्यादा ट्रैवल करने वाले लोगों की नीड के अकॉर्डिंग है। तो अगर आप ट्रैवल बहुत ज़्यादा करते हैं या आपके पर्सनल जो एक्सपेंसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हैं तो आप इस कार्ड को यूज़ कर सकते हैं, यह आपके लिए बहुत यूज़फुल होगा। अपने credit card से जुड़ी कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आप जानना चाहते हैं तो हमें कर दीजिए comment, हम देंगे आपके सवाल का जवाब। और ऐसे ही इंफॉर्मेशन और अलग अलग credit card के बारे में अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल और यूज़ करते रहिए credit card, क्योंकि credit card Sahi Hai.